नमस्कार, आपका स्वागत Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम। बीजेपी की दिग्गज नेता दिवंगत सुषमा स्वराज की बेटी बांसुरी स्वराज ने कहा, दिल्ली की केजरीवाल सरकार झगड़ालू और निकम्मी है। बांसुरी ने एएपी की सरकार को अयोग्य बताया। बांसुरी ने एएपी के मंत्री सौरभ भारद्वाज पर भी गंभीर आरोप लगाए। भाजपा नेता बांसुरी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, सौरभ भारद्वाज ने 11 मई के सुप्रीम कोर्ट के आदेश का दुरुपयोग किया है। उन्होंने 13 जुलाई को चीफ सेक्रेटरी के कार्यालयों में अफसरों के बदलाव की मांग की थी। फिर 15-16 जुलाई को स्पेशल सेक्रेटरी के विजिलेंस विभाग में चोरी का दावा भी किया था। शनिवार 12 अगस्त को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की मंजूरी के बाद दिल्ली सर्विस बिल समेत चार बिल कानून बन गए। दिल्ली में अफसरों की ट्रांसफर पोस्टिंग का अधिकार केंद्र को मिलने के बाद बांसुरी ने आम आदमी पार्टी की सरकार पर हमला बोला है। बांसुरी ने कहा, 2015 से आपकी सरकार बहाना बनाती रही। दिल्ली सर्विस बिल को पास करने में राष्ट्रपति को धन्यवाद देती हूँ। ये कानून समय की मांग है। बहुत जरूरी है कि दिल्ली सरकार के लोगों के प्रति जवाबदेह बनाया जाए, जब दिल्ली प्रशासन कानून के मुताबिक काम कर सकेगी। दिल्ली के प्रशासन पर नियंत्रण को लेकर केंद्र और एएपी सरकार लंबे वक्त से आमने-सामने हैं। केंद्र ने 19 मई को अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग पर अध्यादेश जारी किया था। अध्यादेश में उसने सुप्रीम कोर्ट के 11 मई के उस फैसले को पलट दिया, जिसमें ट्रांसफर पोस्टिंग का अधिकार दिल्ली सरकार को मिला था। एससी ने उपराज्यपाल को पब्लिक ऑर्डर, पुलिस और जमीन को छोड़कर सभी मामलों में दिल्ली सरकार की सलाह और सहयोग से काम करने को कहा था।
इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।